Hello friends, welcome back to my YouTube channel Affinity Bull. Money simplify life and we simplify trading. आज की इस वीडियो में हम निफ्टी और banknifty को एनालाइज करने वाले हैं। कल के लिए कल एक्सपायरी है और आज इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि कॉल और पुट के चार्ट पर को देखकर आप कैसे काम कर सकते थे, आज पुट का चार्ट क्यों इतना इंपॉर्टेंट था और पुट इतनी ऊपर क्यों गई है। और साथ ही साथ ये भी देखेंगे अगर आप निफ्टी का चार्ट फॉलो करते हैं तो कौन सी ऐसी स्ट्रैटेजीज है, कौन से ऐसे इंडिकेटर है जिनको लगाकर आप डेली ऑप्शन बाइंग या करते हो या ऑप्शन सेलिंग डेली आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel, like button जरूर दबाएं, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जब भी नया वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे। तो फ्रेंड्स, ऑलरेडी मैंने निफ्टी का वन आवर टाइम फ्रेम में ऑलरेडी चार्ट लगा के रखा हुआ है। मैं हमेशा आपको एक चीज़ कहता हूँ, अगर आप कोई भी analysis कर रहे हो, अगर आप intraday ट्रेड करते हैं तो आपके लिए एक घंटे का चार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट चार्ट होता है। अब बात कर लेते हैं कल के, कल हमने क्या डिस्कस किया था। अगर आपने वो लेवल्स अप्लाई करे होंगे तो डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं आज एक अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। कल क्या बात हो रही थी कि 17,200 को क्रॉस करेगा मार्केट तभी कॉल लेना है, अदरवाइज कॉल नहीं लेना। आज भी देखिए मार्केट ने इसी लेवल पे 17,200 के लेवल पे मार्केट ने क्या लिया, रेजिस्टेंस लिया। उसके बाद क्या था, 17,100 का लेवल जैसे ही टूटेगा हमें पुट लेना है। और आज भी मार्केट ने 17,100 का लेवल तोड़ने के बाद 150 पॉइंट का मूवमेंट दिया है डाउन साइड की तरफ। तो कहीं ना कहीं प्रॉफिट, अगर आपने इन लेवल्स को देखा होता कल की वीडियो में तो कहीं ना कहीं आज आपको एक अच्छा प्रॉफिट होता। ठीक है, मैं आपको ये भी बताऊंगा मार्केट का इतना गैप अप खुलने के बाद भी यहां से मार्केट के फॉल होने का क्या कारण था। ठीक है, मार्केट के फॉल होने का क्या कारण था, जबकि मार्केट यहाँ पे, यहाँ से गैप अप ओपन हुआ है फिर उसके बाद मार्केट ने फॉल किया है। ये भी हम देखेंगे कॉल और पुट के चार्ट पर कि कॉल और पुट का चार्ट हमें क्या बता रहा था। ये सारी चीज हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अब देख लेते हैं कि कल के लिए मार्केट में क्या हो सकता है। कल एक्सपायरी है, ठीक है, कल एक्सपायरी है और आप एक जिसे कहते हैं ना, like there are 50% chance कि कल शॉर्ट कवरिंग आए। ठीक है, I hope आपने ये शॉर्ट कवरिंग का नाम सुना होगा। ठीक है, शॉर्ट कवरिंग क्या होती है, जितने भी शॉर्ट्स होते हैं उनको कवर किया जाता है। अगर मार्केट में शॉर्ट कवर करने आए और तो मार्केट में बहुत लाइक एक बहुत एग्रेसिव हमें तेजी देखने को मिलती है। तो ये तो खैर अलग की बात है, जब जिस हिसाब से चार्ट बनेगा उस हिसाब से काम होगा। लेकिन कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, अगर कल ये वाला लेवल आपका, यानी आज का अगर लो ब्रेक होता है, अगर आज का लो ब्रेक होगा और मार्केट नीचे जाने लगेगा तो अब आपको पुट लेना है। ठीक है, क्यों लेना है उसका लॉजिक समझिए। मार्केट ने 17,000 का जो लेवल था ना, जो साइकोलॉजिकल लेवल था, वो ब्रेक कर दिया है। ठीक है, यानी अब वो 17 की फिगर, फिगर से किसमें आ गया, 16 में। अगर मार्केट ने आज का लो ब्रेक हुआ ना, ठीक है, तो मार्केट में कहीं ना कहीं इस लेवल से मार्केट आपको 16,780 के आसपास कल आ सकता है।
अगर फिर मैं कह रहा हूं मार्केट एक प्रोबेबिलिटी पे चलता है, एक अनुमान पे चलता है, और चार्ट जो दिखाए ना हमें वो करना होता है। फिर मैं कह रहा हूं अगर आज का लो ब्रेक होता है तो आपको कहीं ना कहीं मार्केट में बता देता हूं क्या लेवल आ सकता है। ये देखिए एक बहुत बड़ा ईएमए चल रहा है, ये ईएमए बहुत बड़ा ईएमए चल रहा है निफ्टी के अंदर, ठीक है, जिसका लेवल अभी आ रखा है 16,783 के आसपास, ठीक है। और ये प्रीवियस, ये जो ग्रीन देख रहे हैं ना, वो एक प्रीवियस सपोर्ट भी है, मैं आपको एक डेली के चार्ट पे भी दिखा दूंगा। अगर मार्केट आज के लो को ब्रेक करेगी तो आपको पुट में एंट्री लेना ही लेना है। क्यों लेना है? 17,000 का साइकोलॉजिकल लेवल ब्रेक हो गया है, उसके बाद मार्केट आपको कहीं ना कहीं यहाँ पे दिखेगा 16,780 के आसपास, ठीक है। फिर यहां से हो सकता है मार्केट रिवर्स करे, ठीक है, और रिवर्सल ऐसे नहीं आएगा, वो धीरे धीरे रिवर्सल आएगा, ठीक है। अब अगर मार्केट गैप अप खुलता है, ठीक है, तब क्या करें, ठीक है। अगर मार्केट गैप अप खुल जाता है तो आपको करना क्या है, तो कुछ नहीं करना है आपको। आप ये मान के चलिए अगर मार्केट 17,100 का लेवल क्रॉस करेगा ना तभी हमें कॉल साइड जाना है, अदरवाइज आपको कॉल साइड नहीं जाना है। अगर बेशक मार्केट गैप अप खुल जाए लाइक 17,020 पे, 17,050 पे, तब तक आपको कॉल नहीं बाय करना है जब तक मार्केट 17,100 के लेवल को क्रॉस नहीं करता। ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट लेवल होते हैं। अगर जैसे ही 17,100 का लेवल क्रॉस हुआ ना और 17,130 के आसपास आया तो आप ये मान के चलेगा मार्केट फिर आपको 17,000 कल 200 भी दिखा देगा, ठीक है। कल मार्केट आपको 17,200 भी दिखा देगा। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है कि कल आपको पुट कब लेना है और कॉल कब लेना है। तो यानी ऊपर की तरफ से 17,100 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है और नीचे की तरफ से पुट साइड की तरफ से और आज का मार्केट का लो 16,940 का लेवल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये ब्रेक होता है पुट साइड एंट्री है और 17,100 को जैसे ही क्रॉस करेगा हमारी कॉल साइड एंट्री है, ठीक है। ये तो रहे निफ्टी के लेवल। अब मैं आपको कॉल और पुट के चार्ट पे दिखा देता हूं कि गैप अप होने के बाद भी मार्केट आज पुट साइड क्यों गई है। तो ये देखिए, अगर आप मेरी डेली वीडियोस देखते हैं, मैं आपको एक चीज बताता हूं कॉल और पुट का, कॉल और पुट के चार्ट का इंपॉर्टेंस, ठीक है। कॉल और पुट के चार्ट पे अगर आप काम करना चाहते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन, ठीक है। मैंने आज कॉल साइड 17,100 की कॉल ले रखी है और पुट साइड 17,200 की पुट का पुट है मेरे पास, ठीक है। अब ये देखिए मार्केट गैप अप हुआ तो गैप अप होगा तो ऑब्वियस सी बात है पुट का प्राइस नीचे आएगा। ये देखिए पुट नीचे आई है और पुट ने किया क्या है, इसी येलो का सपोर्ट लिया है, ये येलो ईएमए का सपोर्ट ले लिया है मार्केट ने, ठीक है। अगर आपको लग रहा है ये एक दो बार काम करता है तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो कितनी भी जाके देख लो, सब में मैं येलो ईएमए बताता हूँ और बहुत एक्यूरेट काम करता है। ये देखिए मार्केट ने यहीं से सपोर्ट लिया है और इसकी वैल्यू थी यहाँ पे 70। अगर आपने यहाँ पे भी बाय कर लिया, उसके बाद देखिए मार्केट ने जो हाई लगाया है 260 का हाई लगाया है, ठीक है। इतना बढ़िया आज टारगेट इसमें पुट में हमें मिला है। तो अगर आप इस तरह से काम करते हैं, कॉल और पुट के चार्ट पे काम करते हैं, बहुत सारी स्ट्रैटेजी है। मतलब ये तो केवल मैं एक ईएमए बेस बता रहा हूँ। आप अगर स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, कब हमें कॉल लेना है, कब बीटीएसटी लेना है, ये सारी चीज आप इस पैटर्न से सीख सकते हैं। अगर आप ये सीखना चाहते हैं और ये स्ट्रैटेजी कॉल और पुट पे काम करके पैसा कमाना चाहते हैं तो एक नया बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। उसमें आप अपने आप को एनरोल कर सकते हैं। उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ये तो रही कॉल पुट की बात। अब चलते हैं निफ्टी के चार्ट पे। ये देखिए, ये निफ्टी का चार्ट है और मैं बहुत ओपनली अपने सारे इंडिकेटर्स बताता हूँ आपको। ये देखिए, मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, एक इसमें मैंने ऑप्शन स्कैल्पिंग यूज किया हुआ है, एक ईएमए यूज किया हुआ है और पिवट पॉइंट यूज किए हुए हैं, ठीक है। ये सारे इंडिकेटर मैंने यूज कर रखे हैं इसमें। अब, अब ये देखिए, मैं बताता हूँ एक चीज कि आप ट्रेंड कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि मार्केट में कब सपोर्ट लेके मार्केट रिवर्स होने वाला है या थोड़ा ऊपर जाके एक हाई बना के फिर मार्केट फर्दर गिरने वाला है। इसके लिए मैंने आपको ऑलरेडी एक चीज बता रखी है, इसके लिए आपको एक लगाना है फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ये हर दिन काम करेगा, आप एक बार लगा के देखिए, हर दिन ये काम करेगा। मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। ये देखिए, कुछ नहीं करना है, मार्केट के हाई से आपको एक लो, लो फाइंड करना होगा, ठीक है, यानी आपको एक स्विंग पकड़ना होगा। ये मेरे लिए क्या था, हाई पॉइंट था मार्केट का और ये मेरे लिए लो था। फिर मार्केट इस पैटर्न में नीचे आया, यहाँ का सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गया है और देखिए कहाँ का रेजिस्टेंस लिया उसने, पॉइंट फाइव का, उसी पॉइंट फाइव का रेजिस्टेंस लिया है। इसके बाद जब मार्केट गिरा है तो बहुत तेजी से मार्केट फॉल किया है। तो आप ये टूल भी लगा सकते हैं फिबोनाची मार्केट के ट्रेंड और मार्केट के रिवर्सल को देखने के लिए कि कब मार्केट में रिवर्सल आएगा, कब, अ, मार्केट रिवर्स करने वाली है, ठीक है। अब हम एक और चीज देख लेते हैं, banknifty भी देख लेते हैं कि कल banknifty के इंपॉर्टेंट लेवल, अगर आप banknifty को प्रेफर करते हैं तो मैं ज्यादातर निफ्टी को प्रेफर करता हूँ। सिंपल स्ट्रैटेजी है, अगर कल मार्केट banknifty का उनतालीस हजार तीन सौ के, <clears throat> के ऊपर जाने लगेगा ना, तब हमें <coughs> आई एम सॉरी, जब मार्केट उनतालीस हजार तीन सौ के ऊपर जाएगा तब हमें क्या लेना है, कॉल लेना है, सिंपल। इससे पहले कॉल कोई भी बाय नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद अगर मार्केट, अगर कल फर्दर फॉल आया मार्केट में, तो मार्केट banknifty का जै-, <coughs> सॉरी, अगर आज का लो जैसे ही banknifty ब्रेक करेगा ना, तब हमें पुट साइड एंट्री बनानी है। कितने टारगेट के लिए? 38,460 के टारगेट के लिए। लेकिन अगर गैप अप भी ओपन होता है तब भी आपको कॉल में नहीं बैठना है जब तक मार्केट 39,300 का लेवल ब्रेक नहीं करती। अगर 39,300 का लेवल ब्रेक हो गया तो आपका टारगेट होने वाला है 39,800 तक, ठीक है। 500 पॉइंट का मूव आपको इस लेवल से मिलने वाला है। अगर मार्केट 39,300 को क्रॉस करती है तो तभी ये मूव ऊपर जाएगा, अदरवाइज नहीं जाएगा, ठीक है। और <clears throat> आप क्या कर सकते हैं, अगर ये लेवल पर आने के बाद मार्केट फर्दर नीचे जाने लगे तो आपको फिर पुट साइड एंट्री लेनी है, ठीक है। तो अब आपको पुट साइड एंट्री लेनी है, क्लियर है। तो आई होप आपको जो मैंने आज लेवल्स बताए वो सारे चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और आपको वीडियो ये analysis पसंद आया हो। आई होप आपकी कल की एक्सपायरी प्रॉफिटेबल जाए। अगर आप सही में प्रॉफिट कमाना चाहते हो, आपके पास कोई analysis नहीं है, तो आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो जिसका नाम है AFFINITY BULL Nifty KING। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। So thank you guys for watching this video.